हेलो एवरीवन, तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगी घर बैठे ही नेल सलून जैसा nail art करने का तरीका, जो बहुत ही कम रेट्स पे होगा। आपको पार्लर जाकर हज़ार दो हज़ार रुपये नहीं देने पड़ेंगे, बस आप सौ से डेढ़ सौ रुपये के अंदर ही घर बैठे बैठे बिल्कुल पार्टी जैसा nail art घर पर कर सकेंगे। वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा।
तो देखिए, ये वाला मैं nail art का एक सेट लेके आई हूँ। मुझे आज किसी इंगेजमेंट पार्टी में जाना है, तो ये पर्पल कलर का मेरी ड्रेस के साथ मैच करेगा। और ये ज़्यादा महंगा नहीं आया है, ये सिर्फ सेवेंटी रुपीज़ का पड़ा है मुझे। तो मैं आपको खोल के दिखा देती हूँ इसके साथ मुझे क्या-क्या मिला है। एक तो मुझे नेल्स मिले हैं और ये मुझे इसकी गम मिली है नेल्स चिपकाने के लिए। बट ये वाली गम उतनी इफ़ेक्टिव नहीं होती है, इसको अगर आप लगा के नेल्स लगाएंगे तो नेल्स बहुत जल्दी से आपके निकल जाएंगे। तो ये वाली गम मैं यूज़ नहीं करूँगी, मैं यूज़ करूँगी ये वाली गम। ये काफ़ी अच्छी गम होती है, इसको आप अगर एक बार लगा लेंगे तो आपके नेल्स काफ़ी दिन तक नहीं निकलेंगे। दो दिन तक तो आपके नेल्स बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे। अगर आप उनको गर्म पानी में डिप करके थोड़ी देर रखेंगे तभी आपके जो नेल्स हैं निकलेंगे। तो ये वाली गम जो है सिक्सटी रुपीज़ की आपको कॉस्मेटिक शॉप पे मिल जाएगी। तो अब आइए हम इसको ओपन कर लेते हैं और मैं आपको बता देती हूँ इसको कैसे यूज़ करना है। ये बिल्कुल नेल पेंट की तरह होती है, इसके अंदर भी सेम नेल पेंट जैसा ब्रश होता है, देखिए ऐसे। और इसको बस हमें नेल्स पे लगा लेना होता है अच्छे से, और उसके बाद जस्ट उसके बाद ही हमें नेल्स पे अपने उसको चिपका देना होता है, नहीं तो वो सूख जाती है जल्दी से। इस किट में मुझे बारह नेल्स मिले हैं। तो अब हम देख लेंगे कि हमारे कौन से नेल पे कौन सा हमें नेल सेट करना है। तो देखिए, मैं ये वाला सबसे छोटी वाली फिंगर से स्टार्ट करती हूँ। मैं इसके ऊपर थोड़ा सा ये गम लगा लूँगी और हमें अच्छे से बिल्कुल लगाना है, बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करनी। अच्छे से लगाएंगे तभी ये काफ़ी टाइम तक हमारे नेल्स पर चिपके रहेंगे। तो देखिए, अब मैं इस पर अच्छे से दो तीन कोट गम के लगा दूँगी और उसके बाद इसको मैं अपने नेल्स पे तुरंत लगा लूँगी। देखिए, बिल्कुल ऐसे हमें बिल्कुल अच्छे से सेट करके लगाना है। देखिए, और इसको थोड़ा सा इसको हमें पकड़ के रखना है एक सेकंड के लिए बस। और देखिए अब ये हो गया है। अब आप देख सकते हैं कि आगे थोड़ा सा इसका ना थोड़ा आगे से एक एज सा निकल रहा है, तो उसको आप क्या कर सकते हैं, उसको आप फाइलर से फाइल भी कर सकते हैं, जिससे वो आपका ये जो एज है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा और किसी को भी पता नहीं लगेगा कि आपके नकली वाले नेल्स हैं। तो देखिए, अब मैं इसको थोड़ा सा अपने आप से थोड़ी सी nail art कर लेती हूँ। मैंने यहाँ ग्लिटर वाली नेल पेंट ली है और इसको मैं बस टिप पे ही लगा रही हूँ। आप चाहें तो आप इसको ऐसे ही छोड़ सकते हैं या अपने हिसाब से जो भी डिज़ाइन आप बनाना चाहें बना सकते हैं। तो मैंने बस थोड़ा सा टिप पर अभी एक कोट लगाया है। हमें कम से कम, अगर हमें बहुत ही अच्छे इफ़ेक्ट चाहिए तो हमें कम से कम दो से तीन कोट लगाने हैं नेल पेंट के। तो अब आइए हम दूसरा वाला नेल्स लगा लेते हैं अपना। तो मैं इसके ऊपर भी दो से तीन कोट अच्छे से लगा लूँगी गम के, और इसको भी जैसे ही
गम नेल पे मैंने लगा ली, उसके तुरंत बाद इसको मैं अपने नेल्स पर चिपका दूँगी और अच्छे से इसको प्रेस करके रखूँगी। ये बहुत जल्दी ही चिपक जाता है। और देखिए दूसरा वाला नेल्स भी हमारा लग चुका है। इसमें भी थोड़ा सा आगे से एज थोड़ा सा ख़राब हो रहा है इसका, तो आप उसको फाइल कर सकते हैं और वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इस वाले नेल पे मैं पूरी नेल पेंट लगाऊंगी क्योंकि मैं इसको थोड़ा पार्टी लुक देना चाहती हूँ। तो मैं इस वाले पे पूरी ही की पूरी ग्लिटर वाली नेल पेंट लगा दूंगी, जिससे काफ़ी अच्छा इफ़ेक्ट आएगा। आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जब आप नेल सलून में ऐसे अपनी nail art कराने जाते हैं तो आप लोगों ने भी देखा होगा कि वो जब हमारी nail art करते हैं तो एक नेल्स पे फुल ग्लिटर नेल पेंट लगा देते हैं और टिप पे थोड़ी सी ग्लिटर वाली नेल पेंट या फिर कोई भी कलर की नेल पेंट लगा देते हैं। तो देखिए अब मैंने एक कोट इस पर लगा दिया है। अभी मैं दो कोट और लगाऊंगी जिससे ये बहुत ही अच्छा इसका ग्लिटर वाला इफ़ेक्ट आएगा। तो अब मैं बाकी के नेल्स भी लगा लेती हूँ। पहले हम सेट करके देख लेंगे कि हमारे नेल्स पर कौन सा वाला नेल अच्छे से सेट होगा। तो देखिए मैंने सेट करके देख लिया था। तो अब मैं इसके ऊपर अच्छे से नेल पेंट लगा चुकी हूँ। सॉरी, मैं इसके ऊपर अच्छे से गम लगा चुकी हूँ। और देखिए मुझे लग रहा है थोड़ी सी गम कम थी तो मैंने थोड़ी सी गम और लगाई है। और देखिए उसके बाद मैंने अपना नेल जो है सेट कर दिया है। इसी तरह मैं सारे के सारे नेल गम लगाकर अपने नेल्स पर सेट कर लूँगी। अब देखिए ये मेरे थंब का आखिरी वाला नेल्स बचा है, इस पर भी मैंने अच्छे से गम लगा ली है और इसको भी मैं सेट कर दूँगी। और देखिए गम लगाने के बाद इसको मैं थोड़ी देर प्रेस करूँगी और ये हमारा थंब का नेल भी बिल्कुल सेट हो चुका है। अब मैं इन सब नेल्स पर आपको नेल पेंट लगाकर दिखा देती हूँ कि इसका कैसा इफ़ेक्ट आएगा। देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, ये इतनी जल्दी चिपक गया है कि ये बिल्कुल भी नहीं निकल रहा है। मैं आपको अच्छे से इसको हिलाकर भी दिखा रही हूँ, ये नहीं निकलेगा। और देखिए बस अब इस गम को आप अच्छे से बंद कर दीजिएगा बिल्कुल टाइटली, जिससे ये नहीं सूखेगी। और अब हम इसके अंदर नेल पेंट लगाते हैं।
तो जैसे मैंने आपको बताया था कि मैं टिप के ऊपर लगाऊंगी, तो देखिए मैं टिप के ऊपर एक एक कोट अभी लगा रही हूँ। और आप चाहें तो इसके ऊपर कुछ भी डिज़ाइन बना सकते हैं, जैसे आप कोई स्टोन्स लगा सकते हैं या फिर आप अपने अपने तरीके से कोई डिज़ाइन बना सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत कम रेट्स में आप इसको घर पर ही कर सकते हैं। अगर आप नेल सलून में इसको कराने जाएंगे तो ये जो सेम मैं डिज़ाइन बना रही हूँ ये आपको 800 से हज़ार रुपये तक का बनाकर नेल सलून वाले देंगे, बट आप घर के अंदर इसको सत्तर अस्सी रुपये के अंदर ही बना सकते हैं। देखिए अब मैं सा, सारी टिप पर ऐसे ग्लिटर वाली नेल पेंट लगा दूंगी। एक एक कोट पहले हमें लगाना है और जब एक कोट हमारा पूरा अच्छे से सूख जाए उसके बाद ही हमें अपना दूसरा कोट लगाना है। देखिए अब मैं ये इस वाले नेल पे एक कोट और लगा रही हूँ क्योंकि इस वाले नेल्स पर मैं पहले ही एक कोट लगा चुकी थी, तो अच्छे से मैं अब इसके ऊपर सेकंड कोट लगा रही हूँ। और बस मैं इसको थोड़ी देर सुखा लूँगी और सुखाने के बाद फिर मैं इसके ऊपर अपना दूसरा कोट लगाऊंगी। तो अब आप देखिए अब मैं अपने नेल पेंट के सभी के सभी कोट लगा चुकी हूँ और अब आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा लग रहा है। इसका बहुत ही अच्छा एक इफ़ेक्ट आया है। मैं आपको पास से भी दिखा देती हूँ।
और नेल पेंट लगाते हुए जो साइड्स में हमारी नेल पेंट लग जाती है ना, उसको आप क्या कीजिएगा, एक आप बर्ड ले लीजिएगा, ईयरबड, और उसको आप रिमूवर के अंदर डिप कर लीजिएगा। और डिप करने के बाद उसको साइड से सारी जो नेल पेंट हमारी एक्स्ट्रा फिंगर पे लग गई है, हमारी क्यूटिकल्स पे लग गई है, उसको आप अच्छे से क्लीन कर दीजिएगा। और आप देख सकते हैं फ़र्क मेरे दूसरे हाथ और इस वाले हाथ में। मैं अभी इसके ऊपर भी नेल्स लगाऊंगी, बट मैं आपको अभी एक ही हाथ पर नेल्स लगाकर दिखा रही थी कि ये कितने आसानी से लग जाते हैं घर पर ही और हमें पार्लर जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए जिससे मेरे सभी वीडियोस आपको टाइम पर मिले। तो चलिए अब मिलेंगे मेरी नेक्स्ट वीडियो में। मेरी वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।